बच्चों के स्कूल खुल गए हैं, कई बार देर हो जाती है, बनाने का कुछ मन नहीं करता तो आप इस तरीके से ना मसाला पूड़ी को बहुत आसानी से बनाकर बच्चों के लंच बॉक्स में या झटपट इसे बनाकर दे सकते हैं। इतनी क्रिस्पी और इतनी टेस्टी और सिंपल रेसिपी है ना, मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ये मैंने दो आलू और दो प्याज को इस तरीके से रफली चॉप कर लिया है, दो लहसुन के कलियाँ और चार पाँच हरी मिर्च डालेंगे और इसका स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। इसमें पानी नहीं डालेंगे क्योंकि ऑलरेडी आलू और प्याज में पानी रहता है। तो देखिए स्मूथ पेस्ट हो चुका है, तो इस तरीके से हम इसे रेडी कर लेंगे। अब इसे डो बनाने की तैयारी करेंगे। तो एक सिंपल परात में इस तरीके से सारे पेस्ट को मैंने डाल दिया। मसाले ऐड करेंगे तो एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, खूब सारा कस्तूरी मेथी और ये खूब सारा इसमें हरा धनिया डालेंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और ये अजवाइन डालेंगे। इन सभी पेस्ट को के साथ ही मैं इसे मिला दूँगी। मसाले और पेस्ट बिल्कुल अच्छी तरीके से मिल जाए ना, तब तक इसे हमें मिलाना है। अब डालेंगे हम गेहूँ का आटा। इस कटोरी से मैंने एक कटोरी गेहूँ का आटा लिया है। इसे मैं स्पून से ना मसालों के साथ ही अच्छी तरीके से घुमा दूँगी। कंटिन्यू मिलाती जाऊँगी जब तक कि मसालों के साथ ना गेहूँ का आटा मिल ना जाए। इस डो को लगाने की खास बात पता है क्या, इसमें पानी की ज़रूरत पड़ती नहीं है। सिंपल इस इन्हीं चीज़ों से डो बिल्कुल परफेक्ट बन जाता है। अब बनाने इसे क्रिस्पी बनाने के लिए अब इसमें डालेंगे उसी कटोरी से आधी कटोरी सूजी। इसे कंटिन्यू मैं इसी तरीके से मिलाती रहूँगी ना तो बिल्कुल सॉफ्ट बन जाएगा। जब भी पूड़ी का आटा लगाए ना तो बिल्कुल सॉफ्ट होना चाहिए, गीला नहीं होना चाहिए, नहीं तो मॉइस्चराइज़र ले जाएगा, सारा तेल पी जाएगा। देखिए डो हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है, इसमें पानी भी नहीं डाला और इसी तरीके से रेडी हो जाएगा। अब इसमें एक चौथाई चम्मच चिली फ्लेक्स और स्पून तेल डालकर ना इसे फिर से मिला देंगे। देखिए कंटिन्यू जब मैं इसे मिलाऊंगी ना तो बहुत आसानी से मिल भी जाएगा और आसानी से ये डो परफेक्ट तैयार हो जाएगा। और जब इसे मल कर हम इसे रेस्ट लेने के लिए ना रखें, तुरंत इसे हम पूड़ी बनाने के प्रोसेस में कर सकते हैं। तो कंटिन्यू मैं मिलाती रहूँगी तो देखिए ये परफेक्ट हमारे पूड़ी का डो बिल्कुल तैयार है। तो मैं इसमें से ना मैं सारे को इस तरीके से पेड़ा बना के ना पूड़ी का जैसे जितना साइज़ लेना है उतना मैं इकट्ठे ही तोड़ लेती हूँ, ताकि देखिए परफेक्ट मेजरमेंट से सारे डो हमारे तैयार हो जाएंगे। और ये पूड़ी की खास बात पता है क्या है, ये इतने टेस्टी होते हैं और कितने क्रिस्पी ना कि इसमें सब्जी की भी ज़रूरत नहीं पड़ती। मैं बच्चों को लंच बॉक्स में ये पूड़ी इस तरीके से बना कर देती हूँ ना तो वो लंच को सफा सट करके आते हैं। देखिए मैं एक डो को बिल्कुल परफेक्ट तैयार कर ले रही हूँ और थोड़ा सा तेल लगाकर इसे आगे पीछे से ना जब भी पूड़ी पूड़ी बनाए ना तो तेल लगाने से ना हमारी पूड़ी बिल्कुल परफेक्ट बनती है। और सूखा आटा लपेटने से ना तेल गंदा भी हो जाता है और थोड़ा सा पूड़ी भी थोड़ी सी टाइट हो जाती है। बेलन से मैं बिल्कुल पतले पतले इस तरीके से बेलूँगी ना तो ये हमारे बिल्कुल परफेक्ट पूड़ी बनकर तैयार है। देखिए ना ज़्यादा मोटी और ना ज़्यादा पतली, इससे पूड़ी हमारी बिल्कुल क्रिस्पीनेस के साथ फूलेगी। देखिए मैं आपको पास से भी दिखा रही हूँ। देखिए इतनी पतली होनी चाहिए, कहीं से भी हमारी पूड़ी ना मोटी नहीं दिखाई दे रही, पतली ही दिखाई दे रही है। तो ये पूड़ी तैयार हो चुकी है। दूसरा भी मैं इसी तरीके से सिंपल तेल लगाकर और बिल्कुल परफेक्ट बोलूँगी ना, बीच बीच में से जब हम इसे ज़्यादा प्रेशर देंगे ना तो पूड़ी हमारी फट सकती है। तो इसलिए हम साइड साइड से हल्का हल्के हाथ से जब पूड़ी को बेल रहे हैं ना तो ये हमारी पूड़ी परफेक्टनेस के साथ मिलकर तैयार है। इधर मैंने साइड में तेल भी गर्म होने के लिए रख दिया था, तो इसमें छोटी सी आटे की डो डाल देते हैं जिससे इसे पता चले कि हमारी पूड़ी जो तेल है ना वो पूड़ी को तलने लायक है या नहीं है। तो तेल अच्छी तरीके से गर्म हो चुका है, तो एक एक करके सभी पूड़ियों को देखो मैं डाल रही हूँ। स्पैचुला से देखिए मैं हल्का हल्का पुश कर रही हूँ, तो बिल्कुल परफेक्टनेस के साथ ये पूड़ी बनकर तैयार है और देखने में कितनी यमी दिखाई दे रही है। देखिए जब इसका कलर इस तरीके से हो जाए तो हम इसे निकाल लेंगे। देखिए इसी तरीके स्टेप बाय स्टेप सभी पूड़ियों को मैं तैयार कर लूँगी और देखने में यमी, खाने में यमी। जब भी मन करे बच्चों के ब्रेकफास्ट में या कभी भी इस पूड़ी को आप इस तरीके से मसालेदार पूड़ी को बनाइए, खाइए। और ये दही, सिंपल दही के साथ तो ये पूड़ी और ही भी टेस्टी लगती है। जब मैं अपने बच्चों को इस तरीके से बना कर देती हूँ तो बच्चे बहुत ही इंटरेस्ट लेकर खाते हैं, बहुत ही यमी पूड़ी। एक एक करके सभी पूड़ियों को मैं खस्ता करारी पूड़ियों को जब मैं प्लेट में डाल रही हूँ तो इसके क्रंचपन बहुत ही अच्छा आ रहा है। देखिए मैं इसे पास से भी दिखा रही हूँ, इतनी क्रिस्पीनेस के साथ फूले हैं, एक भी पूड़ी हमारी बिना फूले नहीं रही है। और सिंपल दही के साथ तो ये टेस्ट डबल ही हो जाएगा। इसे अचार के साथ खाइए, बिना सब्जी के साथ खाइए भी तो बहुत ही टेस्टी है। देखिए कितनी क्रिस्पीनेस अंदर से भी बिल्कुल मुलायम और सिंपल दही के साथ तो ये और भी यम्मी। Thanks for watching.